चतिसगड़ की अर्थ विवस्था में जिस तरह से पोबर के महत्व को रिखांकित किया है और उसको अर्थ विवस्था का मुख्या अधार बनाने की कोशिश हो रही है इसके लिए मैंने ये सुझाओ गिया है कि एक तस्वीर के संसुझाओ दिया है कि उस तस्वीर को हमारी राजकी चिन्ह के इस्थान पर नए राजकी चिन्ह बना आ जा सकता है। राजकी चिन्ह बदले जा सकते हैं। हम 36 गड़ के लोग भी अलग-अलग राज्यों में रहें। देज भी परतलत रहा, अलग-अलग रजवारों में रहा। तब भी प्रतिक चिन्ह अलग-अलग सब के रहे हैं। वह समय में बदलते रहे हैं। 36 गड़ सरकार ने नाम पदलने की परंपरा भी डाल दी है। तो चुंकि एक नई सोच की सरकार आई है, जो गोबर अधारित है। तो गोबर के प्रतिक को मैंने भीजा है। राष्ट या प्रदेश के राच्टी प्रतिक चिन्नों के अपमान का कुल कुदेश ही नहीं है। मैंने सुधाओ दिया है। ना कि किसी प्रतिक के प्रतिक अपमान व्यक्त किया है या ऐसी बूल कारवाण की है। झाल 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 क्पदब